सुन्दरनगर की विधायक राकेश जमवाल के करकमलो द्वारा सुन्दरनगर बस्टेंड से पत्रहन गाउं के लिए बस सेवा को खरीचंडी दिखा कर रवाना किया गया इस बस सेवा से पत्रहन गाउं के लोगों में काफी उत्साह और प्रसंता देखी जा सकती थी काफी संक्या में ग्रामिनों ने बस स्टेंड पहुँचकर विधायक का इस बस सेवा से जोडने के लिए अभार व्यक्त किया इस मौके पर विधायक राकेश जमवाल ने कहा कि माननीय मुख्य मंतरी जैराम ठाकुर की सरकार का हर काम सरहना के लाइक है उन्होंने ग्रामिनों के दर्द को समझा और जहां तक भी बस सेवा के ग्रामिनों को जुरूरी होगी वहां तक बसे लगाई जाएंगी उन्होंने परिवान मंतरी गोविंद ठाकुर का इस बस सेवा के लिए अभार व्यक्त किया मारी ग्राम पंचायत करपाही के पफ्रान गाउं की बस की मानती और हमारे उस पंचायत के उस गाउं के वासी बस का इंत्यार लंबे समय से कर रहे थे आज उनका ये जो सपन था वो भी पूरा हुआ मैं इसके लिए धन्यवाद करना चाहूँगा इमाचल प्रदेश के समान जे मुख्य मंतरी जारां ठाकुर जी का परिभान मंतरी आदिया बोविंसी ठाकुर जी का के जिनके आशिरवाद से आज सुन्मनगर विदानसवाद क्षेतर में जहां जहां जिस क्षेतर में बसों की कमी है उस कमी को पूरा किया जा रहा है जहां पर नए रूट चलाने की बात है कहीं पर और एडिशनल बस से चलाने की बात है उन सारी मंगों को पूरा किया रहा ह के चैनल के लिए सुन्दर रहर से विजाईश्वर्मा की रिपोर्ट